हेलो दोस्तों, आज हम आप सभी छात्रों को हिंदी के Model Paper का Objective Question बताने वाले हैं। दोस्तों फाइनली आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखकर हिंदी के Model Paper का टोटल Objective Question को याद कर लेना आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इस क्वेश्चन को पीडीएफ में डाउनलोड भी करना चाहते हो तो डाउनलोड कर सकते हो। इसके लिए आपको Telegram join करना पड़ेगा, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। जाकर आप लोग Telegram join कर लो इस क्वेश्चन को पीडीएफ में डाउनलोड करने के लिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम का वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप सभी छात्र एक एक करके सभी क्वेश्चन को याद कर लेना, ठीक है। और सभी लोग वीडियो को ईमानदारी से लाइक कर दे और जो भी हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और ऐसा वीडियो पाने के लिए, ठीक है। इसके नेक्स्ट वाले वीडियो में हम आपको साइंस का Model Paper बताऊंगा और उसके बाद से हिंदी का मॉडल, सॉरी दोस्तों मैथ का Model Paper बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला दोस्तों क्वेश्चन है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस प्रथा को आर्थिक पहलू से खतरनाक माना है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अंबेडकर ने किस प्रथा को आर्थिक पहलू से खतरनाक माना है? तो इसका सही जवाब हम दोस्तों देंगे ऑप्शन नंबर डी को देंगे, जाति प्रथा को खतरनाक पहलू माना है, यानी कि ठीक है, आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है, जाति प्रथा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि भारत से हम क्या सीखे क्या है? भारत से हम क्या सीखे क्या है? निबंध है या फिर कहानी है या फिर व्यक्ति चित्र है या फिर भाषण है। तो आप लोग दोस्तों सही सुना, अंत में क्या सुना? भाषण, और जो ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है तो आप लोग ऑप्शन नंबर सी पर टिक लगाना। भारत से हम क्या सीखे कि लेखक है मैक्स मूलर, और मैक्स मूलर का ये जो भारत से हम क्या सीखे जो पाठ है वो भाषण है। क्या है दोस्तों? भाषण है, याद रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन, नाखून क्यों बढ़ते हैं? पाठ में बूढ़े ने सबसे बड़ी चीज़ किसे माना है? सबसे बड़ी चीज़ किसे माना है? प्रेम, क्रोध, भय, घृणा। तो इसका हम सही जवाब क्या देना चाहेंगे? ऑप्शन नंबर ए को, प्रेम को सबसे बड़ा चीज़ माना है, ठीक है, याद रखना, आंसर नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग अगला क्वेश्चन चार नंबर देखने वाले हैं। चार नंबर दोस्तों प्रश्न का था कि बहादुर का बाप कहाँ मारा गया था? बहादुर का बाप कहाँ मारा गया था? तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए में दिया है युद्ध में, डकैती में, चरवाही में या फिर चोरी में। तो इसका हम सही जवाब देना चाहेंगे ऑप्शन नंबर ए, युद्ध में मारा गया था। बहादुर का बाप युद्ध में मारा गया था, याद रखना, ठीक है। थोड़ा दोस्त को इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं ताकि आपको और अच्छा से दिखाई दे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है will Vilnius क्या है? विलनौ क्या है? तो इसका हम सही जवाब क्या देंगे? या एक शहर है या फिर एक छोटा सा गांव है या फिर एक झील है या फिर एक नदी है। तो इसका हम सही जवाब देना चाहेंगे बी को, एक छोटा सा गांव है। विलनौ एक छोटा सा गांव है, याद रखना, आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन है दोस्तों कि रसखान किस विषय में सिद्ध थे? रसखान किस विषय में सिद्ध थे? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सवैया छंद में। सवैया छंद में रसखान सिद्ध थे, ठीक है, आंसर हो जाएगा ए नंबर। अगला क्वेश्चन है कि मोह अनसुहिनी लव बरसो कौन कहते हैं? रसखान, गुरु नानक या फिर घनानंद या फिर दिनकर। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, घनानंद कहते हैं, घनानंद कहते हैं, ठीक है, याद रखना।
अब दोस्तों अगला क्वेश्चन है आठ नंबर। आठ नंबर क्वेश्चन कहता है कि किसके हुंकारों से महलों की नींव उखड़ जाती है? किसके हुंकारों से महलों की नींव उखड़ जाती है? शासक या फिर विदेशी या फिर जनता या फिर राजा। तो इसका सही जवाब होना चाहिए दोस्तों ऑप्शन नंबर डी जनता, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि कवि को बूढ़ा चौकीदार वृक्ष कहाँ पर मिलता है? कवि को बूढ़ा चौकीदार वृक्ष कहाँ पर मिलता है? घर के अंदर, चौकी पर या फिर घर के दरवाजे पर या फिर आंगन में। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी घर के दरवाजे पर कवि को बूढ़ा चौकीदार वृक्ष मिलता है, ठीक है, घर के दरवाजे पर आंसर हो जाएगा सी नंबर। अगला क्वेश्चन है लौट कर आऊँगा फिर पाठ में कवि कहाँ लौटने की बात करते हैं? बिहार में, असम में, उड़ीसा में, बंगाल में। तो इसका सही जवाब क्या होगा दोस्तों? सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी बंगाल में। लौट कर आऊँगा फिर बंगाल में, ठीक है, याद रखना, आप आंसर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग अगला क्वेश्चन ग्यारह नंबर देखने वाले हैं। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि सभ्य सभ्य समाज की आवश्यकता क्या है? सभ्य समाज की आवश्यकता क्या है? जाति प्रथा, shram_vibhajan, अणु अणुबम या फिर दूध पानी। तो इसका सही जवाब क्या होना चाहिए? ऑप्शन नंबर बी shram_vibhajan। सभ्य समाज के लिए shram_vibhajan विभाजन आवश्यक है, ठीक है, ठीक है, याद रखना, आंसर हो जाएगा बी नंबर। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित रचनाओं में से कौन सी रचना डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की है? द क्या हो जाएगा? Caste in India, the caste in India option number A में दिया होगा। देखिए तो ऑप्शन नंबर ए में क्या दिया है? The caste in India, option number A में दिया है द कास्ट इन इंडिया, और बी में दिया है the untouchables you are they, या फिर ऑप्शन नंबर सी में दिया you are Shudras, और डी में दिया है सभी। तो इनमें से सभी हो जाएगा, ठीक है, याद रखना द कास्ट इन इंडिया भी होगा, बी नंबर भी होगा, सी नंबर भी होगा, इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा, सभी होगा, ठीक है, याद रखना। अब दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, इसको भी थोड़ा जूम कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों? गिरधर लाल किसकी फैक्ट्री में किरानी था? गिरधर लाल किसकी फैक्ट्री में किरानी था? तो सेन साहब की फैक्ट्री में गिरधर लाल किरानी था। और गिरधर लाल का बेटा का क्या नाम था? मदन। और सेन साहब का बेटा का नाम कासू यानी कि खोखा, ठीक है, याद रखना। अगला क्वेश्चन है सेन साहब किसके व्यंग व्यंग से हटकर रह गए? पत्रकार महोदय के व्यंग से या फिर सिंह साहब के व्यंग से या फिर गिरधर लाल के व्यंग से या फिर मुखर्जी साहब के व्यंग से। तो इसका आंसर सही हम क्या देंगे दोस्तों? चौदह का सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा पत्रकार महोदय के व्यंग से, ठीक है, आंसर हो जाएगा ए नंबर, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग अगला क्वेश्चन पंद्रह नंबर देखने वाले हैं, ठीक है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन कहता है कि भारत कहाँ बसता है? दिल्ली के पास, गांधी में, लोगों के मन में या फिर शहरों में। तो भारत कहाँ बसता है? ये तो हर कोई आंसर दे सकता है। भारत लोगों के मन में बसता है, ठीक है, भारत लोगों के मन में बसता है। अब अगला क्वेश्चन, भारत माता क्या है? भारत माता जो पाठ है वो क्या है? उपन्यास है, शास्त्र है, कहानी है या फिर पुराण है? तो इसका हम आंसर क्या देना चाहेंगे? हम लोग इसका आंसर डी को देंगे पुराण, ठीक है, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? पुराण डी हो जाएगा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, मिहिर भोज की ग्वालियर प्रशस्ति किस भाषा में है? किस भाषा में है? तो इसका सही जवाब होगा संस्कृत भाषा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा संस्कृत भाषा में, ठीक है। अब दोस्तों अगला काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न आ गया, बहादुर कौन था? बहादुर कौन था? कहानीकार का चपरासी था, या फिर पहरेदार था, या फिर फौजी था, या फिर नौकर था? तो बहादुर एक नौकर ही था। क्या था? तो बहादुर बहादुर एक नौकर ही था। कैसे कैसे नौकर था? जैसे बहादुर के जो, बहादुर जो नौकर था, बहादुर पाठ ही है और बहादुर पाठ में बहादुर नौकर ही है, ठीक है, याद रखना इसका आंसर सी ही होगा, बहादुर एक नौकर था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निराला की साहित्य साध, साधना किसकी कृति है? निराला की साहित्य साधना किसकी कृति है? दूधनाथ सिंह, रघुवीर सहाय, या फिर मुक्तिबोध, या फिर रामविलास शर्मा। तो इसका आंसर होना चाहिए Ramvilas Sharma, option number C, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी होगा, ठीक है, याद रखना। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन है बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है कि बिरजू महाराज का संबंध किस घराने से है? बिरजू महाराज का संबंध किस घराने से है? बनारस, लखनऊ, डुमराव या फिर किसी भी नहीं। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, लखनऊ घराने से बिरजू महाराज का संबंध था, ठीक है, याद रखना आंसर हो जाएगा ए नंबर। अगला क्वेश्चन है, कुमार गंधर्व क्या है? कुमार गंधर्व क्या है? गीतकार है, कथाकार है, चित्रकार या फिर शास्त्रीय गायक है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा बी नंबर, शास्त्रीय गायक हो जाएगा, option number B, Kumar Gandharva एक शास्त्रीय शास्त्रीय गायक है, ठीक है, आंसर हो जाएगा बी नंबर। अगला क्वेश्चन है, पिताजी ने किसको मारा था? पिताजी ने किसको मारा था? दीदी को, माँ को, संतू को या फिर भग्गू को? तो इसका हम आंसर क्या देना चाहेंगे? बाईस का सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? बाईस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, दीदी को। पिताजी ने दीदी को मारा था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पक्का महल क्या है? पक्का महल क्या है? काशी विश्वनाथ से लगा हुआ इलाका, या फिर संगीतकार का नाम, या फिर अभिनेता का नाम, या फिर लेखक का नाम। पक्का महल क्या है? तो इसका हम सही आंसर क्या देना चाहेंगे दोस्तों? इसका हम लोग सही आंसर देना चाहेंगे ऑप्शन नंबर ए को, काशी विश्वनाथ से लगा हुआ इलाका पक्का महल कहलाता है, ठीक है, याद रखना। अब दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन चौबीस नंबर पर चलते हैं। चौबीस नंबर प्रश्न कहता है, गांधी जी शिक्षा का उद्देश्य क्या मानते थे? गांधी जी शिक्षा का उद्देश्य क्या मानते थे? तो याद रखना गांधी जी शिक्षा का उद्देश्य चरित्र निर्माण को मानते थे, ठीक है, आंसर हो जाएगा सी नंबर। नेक्स्ट प्रश्न है कि ब्रह्म का निवास कहाँ होता है? ब्रह्म का निवास कहाँ होता है? तो काम क्रोधहीन व्यक्ति में होता है। ब्रह्म का निवास काम क्रोधहीन व्यक्तियों में होता है। जो काम करता है व्यक्ति उसी के अंदर ब्रह्म का निवास होता है, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग अगले प्रश्न देखेंगे।
अगला प्रश्न कहता है दोस्तों कि गुरु कृपा की महत्ता का वर्णन किस कवि ने किया है? गुरु कृपा की महत्ता का वर्णन किस कवि ने किया है? घनानंद, गुरु नानक, रस खान या फिर सुमितानंद पंत? तो इसका सही जवाब हम लोग देंगे ऑप्शन नंबर सी को Guru Nanak. Option number C को देंगे गुरु नानक, ठीक है। अगला प्रश्न है, रसखान को किसने दीक्षा दी? रस रसखान को किसने दीक्षा दी? दीक्षा, ठीक है। तो इसका आंसर हम क्या देना चाहेंगे? ऑप्शन नंबर सी को गोस्वामी, ठीक है, गोस्वामी ने दिया था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होएगा गोस्वामी, ठीक है। अगला क्वेश्चन अट्ठाईस नंबर देखिए, अट्ठाईस नंबर प्रश्न दोस्तों कहता है रसखान किस काल के कवि है? रसखान किस काल के कवि? आदिकाल, रीतिकाल, भक्ति काल या फिर आधुनिक आधुनिक काल, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या हम लोग देना चाहेंगे? डी को भक्ति काल के कवि थे, रसखान भक्ति काल के कवि थे, ठीक है। अगला प्रश्न है घनानंद किस भाषा के कवि थे? अब अब यहाँ पर आ गया घनानंद, ठीक है। तो घनानंद किस भाषा के कवि थे? तो क्या हम लोग जवाब देंगे? वो ब्रज भाषा के कवि थे, ब्रज भाषा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, विदेशी से कवि का क्या तात्पर्य है? विदेशी से कवि का क्या तात्पर्य है? ब्रिटेन, फ्रांस, अमेरिका या फिर डेनमार्क? तो इसका हम लोग सही जवाब देना चाहेंगे ऑप्शन नंबर ए को ब्रिटेन, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा ब्रिटेन, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रश्न इकतीस नंबर देखिए, इकतीस नंबर प्रश्न कहता है कि इनमें से कौन नाट्य कृति है? इनमें से कौन एक नाट्य कृति यानी कि नाटक कृति है, इनमें से कौन? मानसरोवर या फिर विपथा या फिर मृगनयनी या फिर भारत सौभाग्य। तो इसका आंसर हम लोग देंगे किसको दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी को देंगे, भारत सौभाग्य, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, गीता प्रकाशनी किसके लिए प्रयुक्त है? गीता प्रकाशनी किसके लिए प्रयुक्त है? तो भारत माता के लिए प्रयुक्त है, आंसर हो जाएगा डी नंबर। अगला क्वेश्चन है, कवि के अनुसार जनतंत्र के देवता कौन है? नेता, किसान, मजदूर, शिक्षक या फिर मंत्री? तो इसका तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, किसान मजदूर, क्योंकि कवि के अनुसार जनतंत्र के देवता किसान मजदूर ही है, ठीक है, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन हम लोग चौ चौंतीस नंबर देखेंगे, ठीक है। चौंतीस नंबर प्रश्न कहता है कि हिरोशिमा शीर्षक कविता में शीर्षक कविता में वर्णित सूरज कहाँ निकलता है? पूर्वी पूर्वी दीक्षित पर या फिर पूर्वी दिशा में या फिर नगर नगर के चौक पर, इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा नगर के चौक पर, बी नंबर। अगला क्वेश्चन, एक वृद्ध की हत्या किस काव्य संग्रह से संकलित है? इन्हीं दिनों, आमने सामने, हम तुम, चक्रव्यूह। इसका आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। इसका आंसर क्या होना चाहिए? ऑप्शन नंबर ए होना चाहिए, इन्हीं दिनों में, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब दोस्तों हम लोग अगला क्वेश्चन छत्तीस नंबर देखेंगे। छत्तीस नंबर प्रश्न कहता है कि हमारी नींद में नींद किसका प्रतीक है? नींद किसका प्रतीक है? हमारी नींद पाठ में नींद किसका प्रतीक है? इसका आंसर आपको बताना है, ठीक है। गफलत गफलत या फिर बेहोशी या फिर मदहोशी या फिर पागलपन। तो इसका आंसर क्या होगा? चारों में से सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा गफलत, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि य को किस वर्ण के अंतर्गत रखा जाता है? य को किस वर्ण के अंतर्गत रखा जाता है? तो व्यंजन वर्ण के अंतर्गत य को रखा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन उघोष वर्ण कौन सा है? निम्नलिखित में कौन, निम्नलिखित में अघोष वर्ण कौन सा है? ठीक है, च, ग, घ और ल, इन चारों में से क्या हो जाएगा? अघोष वर्ण कौन होगा? तो इसका आंसर हम लोग क्या देंगे? ऑप्शन नंबर ए को देंगे, च होगा, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग अगला प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ पर देखिए, ध्यान से देखिएगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कहता है कि सदानंद का सही संधि विच्छेद है। सदानंद का सही संधि विच्छेद क्या होगा? ये नंबर सत जोड़ आनंद, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सच्चिदानंद का संधि विच्छेद करें। सच्चिदानंद क्या हो जाएगा? सच्चिदानंद का संधि विच्छेद क्या होगा? तो बी नंबर हो जाएगा, सत प्लस चित प्लस आनंद, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और अंतिम प्रश्न है कि गांधी जी को हम, गांधी जी को हम राष्ट्रपिता कहते हैं, रेखांकित शब्द का संज्ञा बताइए। गांधी जी को हम क्या, गांधी जी को हम राष्ट्रपिता कहते हैं, ये जो रेखांकित गांधी जी है इसका संज्ञा बताइए। जातिवाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा या फिर द्रव्यवाचक संज्ञा। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी में दिया होगा दोस्तों, व्यक्तिवाचक संज्ञा। बी में देखिए दिया है व्यक्तिवाचक संज्ञा, तो आपका आंसर भी बी ही हो जाएगा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये सभी प्रश्न आपको याद हो गया होगा और हमें कमेंट करके बताइए दोस्तों इनमें से कितना प्रश्न आपको पहले से याद था। ईमानदारी के साथ बताइएगा दोस्तों, आपको आधा भी हुआ याद होगा तो बहुत अच्छा है, अगर आधा पहले से याद होता तो आधा एक बार फिर वीडियो को देखेंगे तो आपको याद हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसे पीडीएफ में डाउनलोड करने के लिए जाकर फटाफट Telegram join कर लीजिए, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है। और हमें कमेंट करके बताइए कि कितने प्रश्नों का आंसर आपको पहले से मालूम था दोस्तों। तो चलिए दोस्तों एक बार फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में।